अब जो सबसे ज्यादा सवाल जो पूछा जा रहा है, विकास कुमार का सवाल है, कई लोगों के सवाल ये आ रहे हैं कि इसके लक्षण क्या-क्या हैं? ये तो है ओमिक्रॉन की जी।
देखिए, अभी तक जी, अभी तक के जितने प्रारंभिक लक्षण देखे गए थे, जो डेल्टा वेरिएंट में देखे गए थे उससे कुछ अलग हट करके इस वेरिएंट में देखे जा रहे हैं। इसमें बहुत ज्यादा फटीग हो रहा है, थकान बहुत ज्यादा हो रही है, कमजोरी बहुत ज्यादा लग रही है, फीवर भी आ रहे हैं, लेकिन फीवर बहुत स्पाइक बहुत हाई नहीं जा रहे हैं, लेकिन इतनी ज्यादा मयाल्जिया मसल्स पेन हो रहा है और थकान हो रही है कि व्यक्ति उससे थोड़ी सी परेशानी महसूस कर रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन लंग्स के और जो नाक और मुंह के टेस्ट बड जो इसके पहले वेरिएंट में टेस्ट खराब हो जाता था, नहीं आता था, सुगंध नहीं आती थी, महक नहीं आती थी, स्वाद नहीं लगता था, वो इसमें नहीं देखा गया अभी तक।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो उसमें एस टू रिसेप्टर जिस पर कि ये वायरस अटैच करता है, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम टू रिसेप्टर्स था जो नाकों के अंदर या टेस्ट बड में जहां पर वो अटैच करता था, वो इस स्ट्रक्चर में जो मॉडिफिकेशन हुए हैं उसके अटैचमेंट में कहीं ना कहीं कोई परिवर्तन हुए हैं, जिस कारण से वो उस नाक के महक को और स्वाद को अभी उस पर डिस्टॉर्ट नहीं कर रहा है।
हम्म। जी।
लेकिन मायल्जिया, थकान, लेथार्जी, कमजोरी, फीवर, इन सब चीजों को अभी तक के जो लक्षण देखे गए हैं उसमें देखे जा रहे हैं।
है, तो क्या इससे डरना अभी जरूरी है कि हम एक डर में चले जाएं कि शायद डेल्टा वेरिएंट में जिस तरीके से हमने देखा था कि कई लोगों की जान गई, अस्पताल के लिए मरीज जो है वो चप्पे-चप्पे पर भटक रहे थे, तो क्या ओमिक्रोन वैरिएंट भी वैसा ही दंश जो है दोबारा से दिखा सकता है?
देखिए, बहुत अच्छा सवाल है और इस पर पूरे विश्व के रिसर्चर और डॉक्टर इस पर लगे हैं अभी कि एक बात तो तय हो गई है कि ये ट्रांसमिसिबिलिटी इसकी बहुत फास्ट है, एक से दूसरे में ट्रांसमिट बहुत आसानी से होता है, लेकिन पैथोजेनिसिटी जितनी सिवियरिटी ये डिजीज प्रोड्यूस करता है वो कैसा है, इस पर स्टडीज चल रही है और प्रारंभिक जो नतीजे हैं वो आशान्वित हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रारंभिक जो नतीजे अभी तक के आए हैं, जो कल तक के आए हैं, उसमें सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शन कम देखी गई है और डेथ अभी दो दिन पहले तक में डेथ नहीं देखी गई थी।
जी।
लेकिन ये भी इस पर बहुत सचेत रहने की आवश्यकता इस कारण से है क्योंकि वायरस का जो जो मल्टीप्लिकेशन होने के बाद से जब पैथोजेनिसिटी या शरीर के अंदर गंभीर रोग उत्पन्न करने की जो क्षमताएं रखता है वो डिफरेंट वायरसेस के स्ट्रेन में डिफरेंट टाइम पीरियड होती है।
हम्म।
कोई वायरस बहुत तेजी से लंग्स को डैमेज करता था, जैसे डेल्टा वायरस करते थे, चार, तीन से चार दिन के अंदर लंग्स में पहुंच जाते थे।
हम्म।
इस पर अभी ध्यान रखना जरूरी है, कहीं ऐसा तो नहीं है ट्रांसमिसिबिलिटी बहुत तेज है लेकिन पैथोजेनिसिटी थोड़ी स्लो हो और सीवियर हो।
हम्म।
लेकिन अभी तक के प्रारंभिक नतीजे जो आए हैं उसमें ये आशा, आशान्वित करने वाले रहते हैं कि अभी जितनी भयावह स्थिति अर्लियर जो स्ट्रेन में इतने दिनों के अंदर आती थी वो अभी तक नहीं देखी गई, और इससे अभी साइंटिस्ट के के बीच में एक स्टडी के लिए टाइम भी पीरियड मिला हुआ है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी भी आ, इसको, इसके वायरस के चूंकि प्रॉपर्टी और चूंकि नया स्ट्रेन है तो किस तरह से स्लोली पैथोजेनिसिटी करके दूसरे ऑर्गन्स पर इफेक्ट कर सकता है कि नहीं, जहां चार दिन से पांच दिन डेल्टा वायरस को लगते थे, डेल्टा वेरिएंट को लगते थे, वहां कहीं ये तीन से चार हफ्ते के भीतर उतनी ज्यादा डैमेज कर सकता है कि नहीं, इन सब बातों पे रिसर्च चल रही है। लेकिन अभी तक के नतीजे अच्छे हैं जो सीवियरिटी और भयावहता की ओर इंडिकेट नहीं कर रहे हैं, लेकिन अभी भी सारे लोगों को बहुत सचेत रहना है और इस वेरिएंट का ट्रांसमिशन जितनी जल्दी रुक पाए या कम हो पाए उसे करने के लिए चेष्टा करनी है।